नमस्कार साथियों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल क्रिकट अप में साथियों ICC वर्ड कप 2023 की तैयारिया जोरो पर हैं ऐसे में भारती टीम के चैन करताओं ने कुछ ऐसे खिलाडियों को बाहर का रास्ता दिकाया है जिन खिलाडियों ने अपने बहतरिन परदर्सन के बलबूते भारती टीम को कई बड़े खिताब जिताने में निभाई थी एहम भूमका तो आखिरकार कौन है ये खिलाडी जो बन गए भारती चैन करताओं की नजरों में गुनागार इन खिलाडियों का कसूर क्या है बस इतना ही कि इनों ने अपने बहतरिन परदर्सन से कई बार भारती टीम की डूपती नईया को पार लगाया था दिखाएंगे इन खिलाडियों का पूरा बीडियो मगर उससे पहले आईए नजर डालते हैं वर्ड कप 2023 पर साथ हुआ आपको जानकर हैरानी होगी कि पहली बार एक दिखाएंगे क्रिकेट वर्ड कप का आयोजन पूरी तरीके से भारत में किया जा रहा है इससे पहले तीन बार वर्ड कप भारत में हुआ लेकिन पूरी तरीके से भारत में ना होकर भारत, पाकिस्तान, स्रिलंका, बंगला देश, सायुक्त देशों में मिलकर हुआ था दोस्तों वर्ड कप 2023 को लेकर भारते टीम ने अभी से ही तैयारी करना सुरू कर दिया है क्योंकि एक दियोसी वर्ड कप 2023 से पहले भारते टीम के पास बस मुठी बरकस समय बचा हुआ है वर्ड कप 2023 के पहले भारते टीम को अपने खिलाडियों को अजमाने के लिए ज़ादा समय भी नहीं बचा क्योंकि वर्ड कप के पहले भारतिय टीम के पास बस एक लास्ट वंडे सिरीज बची हुई है वो अभी भारत और अस्टेलिया के बीच में मार्च की महिने में खेला जाएगा अस्टेलिया के खिलाब भारतिय टीम के इस रिच के बाद भारतिय टीम को आईपियल तो ही आईपियल के तुरंत बाद भारतिय टीम को एसिया कप में खेलना होगा ऐसे में भारती टीम के पास बहुत एक कम समय बचा हुआ है कि वर्ड कप को लेकर अपनी तैयारियों को और मजबूत कर सके तो चलिए बात करते हैं उन खिलाडियों के बारे में जिन खिलाडियों के बहतरिन परदर्सन के बाद भी भारतीय चैन करता हुने 2023 के वर्ड कप में मौका नहीं देना चाहते हैं साथियों वर्ड कप खेलना हर किसी खिलाडी का सबसे बड़ा सपना होता है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि भारतीय टीम में तीन खिलाडी ऐसे भी है जो भारतिय टीम के लिए कई बार संकट मोचन बनकर भारतिय टीम को जीत दिलाने में निभाई थी एहम भूम का तो वहीं आखिरकार क्यों कप्तान रोहिस सर्मा और भारतिय टीम के मुख कोच राहुल दर्वड के लाख चाहने के बाद भारतिय चैन करता इन खिलाडियों को 2030 के वर्ड कप में मौका क्यू नहीं देना चाहते हैं इन खिलाडियों ने हाल के कुछ ट्यूनमेंट में अपने दमदार प्रदर्शन से क्रिकट जगत में अपने नाम का डंका बजवाया वहीं इन खिलाडियों के लिस्ट में खिलाडी ऐसा भी है जिसने भारतिय टीम को T20 वर्ड कप 2022 में सेमी फाइनल तक पहुँचाने में निभाई थी एहम भूम का तो वहीं भारति टीम का वह दूसरा खिलाडी जिसे इस वर्ड कप में खेलने का मौका नहीं मिलने वाला उसने हाल में ही अस्टेलिया और निर्जोलेंड के खिलाप अपने दमदार प्रदर्शन के बलबूते T20 में भारत को सिरी जिता कर बिरोधी टीम के हांसले को चकना शूर कर दिया था सेमी फाइनल तक पहुचाने में निवाय थी एम भूम का अखिर कौन है ये तीनों खिलाडी जिनके साथ भारते क्रिकेट बोर्ड कर रहा है ना इंशाफी दिखाएंगे इन खिलाडीों का पूरा वीडियो में अगर उससे पहले आपको क्या लगता है भारते टीम के बिस्पोटक बल्लेबाज सूरी कुमारी आदो को एसिया कप 2013 और वर्ड कप 2013 में खेलने का मौका मिलना चाहिया नहीं वीडियो में कॉमेंट करके बताना मत भूलिएगा साथ्यों इन तीन खिलाडियों के लिस्ट में पहले उस खिलाडी का नाम है जिसे भारते टीम के चैन करता 2013 के वर्ड कप में टीम इंडिया का हिस्सा नहीं बनाएंगे जिहां साथ्यों इस खिलाडी का नाम है रभी चंदर असुनी सात्यों असुनी की बात करें तो भारतिय टीम ने जब जब असुनी को खेलने का मौका दिया है असुनी ने अपने बल्ले और गेज से दोनों से भारतिय टीम को जबरदस योगदान दिया है साथ यो बात करेंगे हम भारतिय टीम में रभी चंद्रासुनी के योगदान की तो हाल में ही T20 वर्ड कप में भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए मुकाबले में जब एक गेदो पे दो रन चाहिए था और दिनेश कार्तिक रन आउट होकर पबीलेन चले गए थे उस समय भारतिय टीम संकट में दिख रही थी तो इस मैच में असुनी ने लॉंग ओप के उपर से चौका मारकर भारतिय टीम को जीत दिलाई थी सिच्वेशन के अधार पे भारतिय दर्सक असुनी की इस चारन को कभी नहीं भूलना चाहेंगे साथियों बात करेंगे टेस्ट मैचों में रवी चंदर असुन की योगदान की तो भारतिय टीम की तरब से असुनी अब तक के सबसे सफल इस्विन गेदवाज हैं असुन के वल्ले से अभी तक टेस्ट मैच में कुल तीन सतक आये हैं और 450 से अधिक विकट जो किसी भी भारतिय इस्विन गेदवाज में सर्वसेष्ट परदर्सन रहा सुनी का जो बात करेंगे हम दूसरों समातपूर खिलाडी की जिसे इस वर्ड कप 2030 का हिस्सन नहीं बनाना चाहते भारतिय टीम के चैन करता जी हाँ साथियों उस खिलाडी का नाम है सिखर धवन जिने हम गबबर के नाम से जानते हैं साथियों बात करेंगे सिखर धवन की तो अभी तक भारते क्रिकेट हिस्ट्री में सचिन तेंदूलकर बिरंदर सहबा की ओपनिंग जोडी के बाद भारती क्रिकेट हिस्ट्री में भारत की तरब से रोहिस सर्मा और सिखर धवन की जोडी ने भारते टीम को सबसे अधिक मैच जिताया है इन दोने बले बाजों की ओपनिंग जोडी ने 2019 के वर्ड कप में ऐसा तहल का मचाया था जिसे देकर ऐसा लग रहा था जैसे 2019 का वर्ड कप भारत के सिवा कोई और टीम जीत नहीं पाएगी लेकिन सेमी फाइनल के मुकाबले के पहले प्रैक्टिस के दोरान सिखर धवन के चोटिल हो जाने के बाद ओपनिंग की जिमेदारी केल राहुल को मिली थी जिसका पड़ाम यह हुआ कि भारतिय टीम सेमी फाइनल का मुकाबला हार कर करोड़ो भारतिय फैंस के वर्ड कप जीतने के सपने पर फानी फेर दिया था या खिलाडी अगर जो चोटिल ना हुआ होता तो 2019 का वर्ड कप भारतिय टीम के फास होता दोस्तों इस विस्ट में हम बात करेंगे तीसरे उस भारतिय खिलाडी के बारे में जिसे भारतिय चैन करता ICC वर्ड कप 2023 का इसम नहीं बनाना चाहते इस खिलाडी में जब से भारतिय टीम में डेबिव किया है अपने बल्ले से ऐसा तहल का मचाया है कि दुनिया का खतरनाक से खतरनाक गेदबाज सपने में भी इसके सामने गेदबाजी करने के बारे में नहीं सोचता होगा इस बल्लेबाज ने बहुत ही कम समय में क्रिकट जगत के बड़े से बड़े रिकोर्ट को अपने नाम किया है जिस रिकोर्ट को बड़े बड़े खिलाडी बरसों तक खेलने के बाद भी नहीं हासिल कर पाएं जी हम साथ यो आप समझ गयोंगे, हम किस खिलाडी की बात करें, उस खिलाडी का नाम है सूरियक कुमार यादो, सूरिक कुमार यादो को भी भारतिय चैन करता, ICC वर्ड कप 2030 का हिस्सान नहीं बनाना चाहते, उसके पीछे बड़ी वज़ाया है कि सूरिक कुमार यादो ने अब ही तक अपने कैरियर में पचीस ओंडे मैच खिले हैं, जिनमें उनके बल्ले से एक भी सतक नहीं आया है, और उनका आउस्सत भी मामूली रहा है, हाला कि सूरिक कुमार यादो, एक विस्पोटक बल्ले बाद हैं, और हुआ मैच का रुकर किसी भी तरफ मोडे में चैन करता, उनकी जगा पर स्रे सायर को मौका देना मुनासित समझते हैं, दोस्तों आपको क्या लगता है इन तीनों खिलाडियों में से किस भारतिय खिलाडी को भारतिय चैन करता हों को ICC World Cup 2023 में मौका देना चाहिए, वीडियो में कमेंट करके बताना मत भूलिएगा